बुद्वार को हमार नाज बिद्धिया आसरम में पेरा एथिकलेट्स चेंपियंशिप का आयूजन किया गया जिसमें दिव्यांग खलाडियों ने बढ़ चल कर भाग लिया इस संबंद में अधिक जानकारी देते हुए पेरा एथिलेटिक्स चेंपियंशिप के अध्यक सुनी शर्मा ने बताया कि निक्षित तोर पर इस प्रकार के आयूजनों से दिव्यांग बच्चों का मनुवल बढ़ता रहता है और ये आगे चल कर प्रदेशम राष्ट इत्स्तर के जिले का नाम भी रोशन करेंगे बविस्स में इस प्रकार का आयूजन लगातर किये जा रहे हैं जिससे की खेल प्रतिवा का निकार भी हो सके इस प्रकार के जो आयूजन होते हैं कहीना के इनका मनुवल तो बढ़ता ही है ऐसे प्रकार के आयूजन पहले भी हो जाने चाहिए है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मानी सुनील शर्मा जी जो कि इस समय जो मत्रुआ के अदर पहरा उलम्पिक की साफित हुई है जिसके अध्यक्ष मानी अध्यक्ष है और जैप्रकार जी सचिव है आज से लपक 22 वर्षपूर मानी सुनील शर्मा जी के साथ मिलके और उलम्पिक संग के सचिव के रूप में हमने बड़ा भब आयूजन कराया था जिसमें करीब एक हजार विकलांग उसमें पता रहे थे आज हमारे मत्रा के अंदर उलम्पिक संगतो है पैरा उलम्पिक नहीं था पैरा उलम्पिक एक अंतरास्टी संस्ता है और इसमें भाग लेकर कि हमेरे बच्चे अंतरास्टी इस्तर पर नाम प्रका सकते हैं तो मत्रा में पैरा उलम्पिक पहली बार आया है और इसके मानी जैपकास जी हैं और अध्यक्ष मानी सुनीर चर्मा जी हैं तो अब हम लोग मत्रा के अंदर दिव्यांग भाईयों के लिए आयोजन की बड़ी सारी सुभधाएं कराएंगे संभावनाएं खोलेंगे मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह बहुत चल्दबाजी में हमने स्कते हैं का किसे घी लिए तक रसकतों है मिलिए हैं को अंतरास्दी औलंपिक संग और उसके साथ साथ इसी बारह तारिक आयोजन किया रहा है इस कारकम के माध्यम से ऐसे दिव्यांग भाई जो खेल कूद में रुची रखते हैं उनको उत्तरपदेश लेवल रास्टी लेवल और अंतर रास्टी लेवल पर ये लोग पहुंचें इस दिसामें हम लोगों का प्रयास है और ये कारकम आधनी डक्टर अनिल बाजपेजी के सर्रक्षणवें आयोजित किया जा रहा है पहले भी इस तरह के आयोजन किये गए हैं हमारी ये चेश्टा होगी के मत्रा जनपत से ये दिव्यांग जन अपनी ख्याती अर्जित करें और अधिकादिक ऐसे बच्चे खेल के माध्यम से अपनी पहचान बना सकें बहुत बहुत धन्वाद